पार्ती महिला होकी टीम विच एशिया कप जेतुआ दा शाबाद मारकंडा पॉंचन ते राजमंत्री किशन बेदी ने जोरदार स्वागत किता हाकी टीम दी कप्तान राणी रामपाल खिलाडी नवजो तते खिलाडी नवनीत दे आउन ते टोल वजाके ते फुला दी माला पाके ओना दा जोरदा स्वागत किता गया राजमंत्री किशन बेदी ने अपने वलों सारे जेतुखिडार यानू इकत्ती एकत्ती हजार उपए दा इनाम देन दी कोश ना कीती इस मौके ओना ने कहा कि शाबाद यां बेटियां ने देशता नाम रोशन कीता है इसलिए र पर वन से बट एक जो फाइनल होता है वो फाइनल का अलगी एक रिदम होता है गेम का फाइनल इतना इसलिए हमें नहीं मिलता बट हमारा यह ही था कि हमें मैच शूट आउट पर पहुंच सकता है तो हम पहले प्रिपेर होके गए थे कि मैच शूट पर आएगा और शूट पर हमें इतना कॉंट इसलिए एट मन्थ से हम कांटिनुज के प्रैक्टिस कर रहे थे तो वही इसलिए हमने वह बिन किया मैच इजी अगली तेयारी नेक्स्ट येर हमारा कॉनवेल्ट वर्ड कप और शूट गेम से उस पर हमारा पूरा फोकस है कि हम अच्छा करें टीम के तो यही रहेगा भी हम शाबत की जितने प्लेयर से टीम में आई हैं जी बलदेव सर को ही जाता है पर पानो तैयारी कैसे कर दरी आगे पोस्ति इंडिपेंडेंस अजादी से पहले या तो डिय वी बोर्डिंग स्कूल लाहॉर में होता था या जरंदर में होता था या होना चारिया वारडी सरदार बल्रेव सिंग जी ने यहां पे बहुत से बच्चों के साथ मैंन दी और मुझे लगता है कि एक समय तो ऐसा भी था कि सहाबाद से साथ साथ बच्चे इंटरनेशनल टीम के अंदर भारत के का परतिने तो करते रहे हैं आज भी हमारी बेटी र के आए हैं और आज सहाबाद के अंदर बहुत ही खुशी का महौल है मौदी जी का जो सपना था कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ परंतु सहाबाद में महिला होकी पहले से ही बहुत आगरनी है